जानेंगे कि जिस तरीके से shahnawaz hussain को लेकर कहा जा रहा है कि अब बीजेपी छोड़ सकते हैं, क्योंकि ना ही उन्हें लोकसभा टिकट दिया गया, ना ही राज्यसभा में आगे भेजा गया, तो क्या वाकई में बीजेपी छोड़ कांग्रेस का दामन थाम सकते हैं?
हाँ देखिए, जिस तरीके से तमाम दिग्गज नेताओं को भारतीय जनता पार्टी हाईकमान ने 2024 के लोकसभा चुनाव में झटका दिया है, चाहे हम दिल्ली की बात करें, मध्य प्रदेश की बात करें, राजस्थान की बात करें या बिहार की बात करें, और वही स्थिति उत्तर प्रदेश में इस वक्त बनी हुई है, क्योंकि 12 ऐसी लोकसभा सीटें हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी ने अपने उम्मीदवारों का ऐलान अब तक नहीं किया है, जबकि पहले चरण के चुनाव 19 अप्रैल से शुरू होने वाले हैं। दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 400 सीटों की जीत का सपना यहाँ पर देख रहे हैं। ऐसे में तमाम दिग्गज नेता चाहे सुशील कुमार मोदी की बात कर ले, केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे की बात कर ले, या फिर shahnawaz hussain जो लंबे समय से भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़े हुए थे, उनको लेकर यहाँ पर एक तरह से उनके सियासी भविष्य पर विराम लगा दिया है भारतीय जनता पार्टी ने। जिस तरीके से सुशील कुमार मोदी को मार्गदर्शक मंडली में शामिल कर दिया गया है, shahnawaz hussain को एक तरीके से साइडलाइन कर दिया गया है, तो ऐसे में कहीं ना कहीं स्टार प्रचारकों की सूची से बाहर करना, इसके साथ साथ टिकट ना दिया जाना वाकई में शाहनवाज के लिए एक झटका देने वाला फैसला था। ऐसे में किशनगंज सीट से उनके चुनाव लड़ने की यहाँ पर संभावनाएं जताई जा रही है। किशनगंज सीट पर मैं आपको बता दूं अक्षय, यहाँ पर करीब पिचहत्तर फीसदी मुस्लिम आबादी है और shahnawaz hussain चाहते हैं कि यदि वे कांग्रेस पार्टी में भी शामिल हों तो किशनगंज से सीट चुनाव लड़े, क्योंकि भागलपुर में फिर भी कांटे की टक्कर बीजेपी के बीच यहाँ पर किशनगंज से यहाँ पर जो है shahnawaz hussain को देखने को मिल सकती है। लेकिन यदि किशनगंज सीट से चुनाव लड़ते हैं तो ये कहीं ना कहीं उनके लिए सुरक्षित सीट हो सकती है। लोकसभा चुनाव है, कांग्रेस पार्टी चाहती है कि यदि भारतीय जनता पार्टी से बड़े दिग्गज नेता यहाँ पर संगठन में शामिल होते हैं, चाहे पप्पू यादव पिछले दिनों जिस तरीके से शामिल हुए थे, उसके साथ साथ बिहार में कई ऐसे सांसद हैं जो कांग्रेस पार्टी का दामन थाम चुके हैं। पिछले करीब दो महीने में हमने देखा कि जिस तरीके से बिहार कांग्रेस प्रभारी जो है वो लगातार तमाम बीजेपी के नेताओं को कांग्रेस में शामिल करवा रहे हैं। ऐसे में कहीं ना कहीं संगठन को मजबूत बनाने की कोशिशें कर रही है और इसी कड़ी में हो सकता है कि आगामी कुछ वक्त में shahnawaz hussain का भी नाम शामिल हो जाए।